हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Poojaridhi Food Vlogs में। चलिए आज हम बनाते हैं एकदम ताज़ी हरी मटर और ताज़ी हरी मेथी की पत्तियों के साथ मेथी मटर मलाई की बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी, जिसके आगे रेस्टोरेंट की सब्जियां भी फेल लगेंगी। तो मेथी मटर मलाई की सब्ज़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है तीन टमाटर, मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, और दो बड़े प्याज जिसे मैंने छील लिया है। मटर मैंने अभी छील के तैयार कर लिया है, ताज़ी मटर ली है, आप चाहें तो फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। मेथी के पत्ते मैंने ले लिए हैं जिसे मैंने वॉश कर लिया है। तीन हरी मिर्च और एक गांठ मैंने अदरक की ले ली है। अब इन सारी चीज़ों को हम रफली चॉप कर लेंगे। अभी winter सीज़न चल रहा है तो मेथी और मटर बहुत ही अच्छी और बहुत ही ताज़ी अवेलेबल है मार्केट में, तो कोशिश करिए फ्रोज़न ना इस्तेमाल करिए, ताज़ी सब्जियां ही इस्तेमाल कीजिए। प्याज, अदरक और मिर्च को हम बड़े-बड़े टुकड़ों में चॉप कर लेंगे। मेथी के पत्तों को भी साफ़ करके इसे अच्छे से पानी से धो लेंगे। अब हमने ले लिया है एक पैन और उसमें डाल लिया है दो बड़े चम्मच सरसों के तेल, बड़े चम्मच मतलब खाने वाले चम्मच। इसमें डाल दिया है ज़ीरा। ज़ीरा क्रैकल होने के बाद इसमें डाल देंगे दालचीनी और हरी इलायची, साथ ही साथ डाल देंगे दो लौंग। इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू आती है। अब हम इसमें डाल देंगे अपने रफली चॉप्ड प्याज, अदरक और हरी मिर्च और इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब प्याज थोड़ी सी ट्रांसलूसेंट हो जाएगी तब हम इसमें डाल देंगे काजू। तो दस से बारह टुकड़े काजू के आप इसमें डाल दीजिए और इसे लाल होने तक भून लीजिए। अब हम इसमें डाल देंगे रफली चॉप्ड टमेटोज़ और इसे हल्का सा मिक्स देकर इसमें डाल देंगे नमक। तो नमक मैं यहाँ पूरी सब्ज़ी के अकॉर्डिंग टेस्ट के डाल दे रही हूँ, आप चाहें तो थोड़ा सा नमक डालिए, बाकी बाद में डालिए। जब तक हमारा मसाला पक रहा है तब तक ये छिली हुई हरी मटर को हम बॉईल कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक भगोने में ले लिया है पानी। जब पानी गर्म हो गया है तो उसमें मैंने डाल दी है मटर और अब हम इसे ढककर उबलने देंगे। इधर हमारा मसाला पककर तैयार हो चुका है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसी सेम पैन में मैंने डाल लिया है एक चम्मच तेल और, और अब हम इसमें जो अपनी धुली हुई और कटी हुई मेथी के पत्ते हैं उसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इन पत्तों को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि इनका सारा मॉइस्चर उड़ ना जाए। आप चाहें तो मटर के दानों के साथ इन्हें बॉईल भी कर सकते हैं, उससे भी टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा।
तो हमारे पत्ते अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, इसे भी मैंने निकाल कर रख लिया है। अब जो हमने मसाला बनाया था वो ठंडा हो चुका है, तो इसे हम ग्राइंडर में डालकर अच्छे से पीस लेंगे। एक स्मूथ सा पेस्ट बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो सब्ज़ी बनाने के लिए जो तैयारियां करनी थी, जैसे पत्तों को फ्राई करना, मसाले पीसना और मटर उबालना, ये तीन काम हम कर चुके हैं। अब चलिए बनाते हैं मेथी मटर मलाई की स्वादिष्ट सब्ज़ी। इसके लिए सेम पैन में मैंने ले लिया है एक चम्मच तेल और उसमें ज़ीरा डाल के क्रैकल कर लिया है। उसमें डाल दिया है मसाले, और क्योंकि हमारे मसाले पके हुए थे तो उन्हें ज़्यादा नहीं पकाना है, साथ ही साथ हम उसमें डाल देंगे ये फिटी हुई malai. तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी या मेजरमेंट पे बताऊँ तो 200 सौ एम एल malai ले ली है और बॉईल आने तक इसे हम पका लेंगे। अब मैंने इसमें रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट लाने के लिए डाल दिया है थोड़ा सा गुड़। आप चाहें तो गुड़ की जगह चीनी या फिर शक्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गुड़ डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स करके ढककर थोड़ी देर के लिए हम पका लेंगे। लगभग दो से तीन मिनट पकाने के बाद जब इसमें बॉईल आ जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे भुनी हुई मेथी के पत्ते और उबले हुए हरे मटर। दोनों सब्जियां डाल के हम इसे ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और अपने हिसाब से इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करेंगे। ये सब्ज़ी रखने के बाद थोड़ी सी गाढ़ी हो जाती है, तो उस अकॉर्डिंग आप इसमें पानी डालिए, आपको जितनी गाढ़ी या पतली सब्ज़ी चाहिए। इसे हमने ढक के अच्छे से पका लिया है और लास्ट में अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। हमारी बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही बढ़िया मेथी मटर मलाई की सब्ज़ी बनके तैयार है। आप एक बार इस सब्ज़ी को ऐसे बना कर देखिए, इसकी खुशबू और इसके स्वाद के आगे आपको रेस्टोरेंट की सब्ज़ी भी अच्छी नहीं लगेगी। मैंने यहाँ पर इस सब्ज़ी को सर्व किया है लच्छे पराठों के साथ। लच्छे पराठे की रेसिपी भी मैंने अपने चैनल पर अपलोड की है, आप उसे भी ज़रूर देखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।